तो बच्चों आप सभी के नाइन्थ स्टैंडर्ड के एग्ज़ाम ख़त्म हो चुके हैं, सही है। और आप लोग सोच रहे होंगे कि यार इस वेकेशन को जो हमें मिला है उसे कैसे यूटिलाइज़ किया जाए, कैसे इस वेकेशन को ज़्यादा प्रोडक्टिव बनाया जाए जो हमें आ, आने वाले जो हमारा टेंथ स्टैंडर्ड है उसमें काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होगा, सही है। तो ये वीडियो आप लोग के लिए, इस वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखना, ठीक है। मेरा नाम है अभिषेक सिंह और मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं बच्चों हमारे इस खूबसूरत से प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है JR Tutorials. और मैं आप लोग को साइंस पढ़ाता हूं, सही है, और इलेवेंथ स्टैंडर्ड को, इलेवेंथ और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड को बायोलॉजी पढ़ाता हूं। अब देखो बात चल रही है बच्चों वेकेशन की। वेकेशन एक ऐसा टाइम होता है ना बच्चों जहां पर हमारा ज़्यादा से ज़्यादा जो ध्यान होता है वो इंजॉयमेंट की तरफ ही होता है, सही है। ज़्यादातर हम लोग सोचते हैं कि चलो भैया आप खेलेंगे, मूवीज़ देखेंगे, गाने वाने सुनेंगे, बस इंजॉयमेंट ही करेंगे। पर ये जो आपका वेकेशन का टाइम है, जब आपका नाइन्थ स्टैंडर्ड कंप्लीट हुआ है बच्चों, तो अब आप जाने वाले हो टेंथ स्टैंडर्ड में, सही है। और टेंथ स्टैंडर्ड हम लोग कहते हैं कि हमारी ज़िंदगी का ना पहला पड़ाव होता है। टेंथ स्टैंडर्ड ही डिसाइड करेगा कि आगे चल के आपका फ्यूचर क्या होगा, आप क्या करने वाले हो आगे चल के, ये टेंथ स्टैंडर्ड में ही डिसाइड होगा, सही है। तो इसके लिए इसलिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हमारा जो टेंथ स्टैंडर्ड है वो बहुत ही बेटर हो, टेंथ स्टैंडर्ड की जो प्रिपरेशन है वो ज़्यादा अच्छी हो, सही है। तो इसकी कुछ चीज़ें आप शुरू कर सकते हो वेकेशन के लिए। तो आज हम लोग इस लेक्चर में यही बात करेंगे कि वेकेशन में हम किस तरीके से अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। साथ साथ में इंजॉयमेंट भी करेंगे, ऐसा नहीं कि भैया सिर्फ घर पे दिन भर बैठ के सोलह सोलह घंटा पढ़ेंगे, ऐसा कुछ नहीं, ठीक है। हम लोग थोड़ा बहुत पढ़ेंगे, थोड़ा बहुत इंजॉय करेंगे। ये प्रिपरेशन के लिए ही वीडियो बनाई गई है, सही है। फिर साथ में इस वीडियो में कुछ मैं अपनी बातें भी बताऊंगा कि जब मैं नाइन्थ स्टैंडर्ड से टेंथ स्टैंडर्ड में आया था, सही है, तो उस दौरान मैं कौन कौन सी चीज़ें कर रहा था, मैं अपने वेकेशन को कैसे यूटिलाइज कर रहा था, ठीक है। तो उस बारे में भी हम लोग थोड़ी बहुत बातें करेंगे आज की इस लेक्चर में। देखो प्रिपरेशन वेकेशन के टाइम पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है बच्चों फिजिकल हेल्थ। फिजिकल हेल्थ अगर आपकी अच्छी रहेगी तो आपका मेंटल हेल्थ भी अपने आप अच्छा रहेगा। मेंटल हेल्थ का कोई दिक्कत नहीं है, बस दिक्कत होता है फिजिकल हेल्थ का। फिजिकल हेल्थ के लिए आपको कुछ ना कुछ स्पोर्ट्स खेलना पड़ेगा, कुछ गेम वेम खेलने पड़ेंगे, ठीक है। मैं आपको अपना बताऊं, जब मैं वेकेशन के टाइम पे था, जब मेरा वेकेशन स्टार्ट हुआ था, तो जब शाम के साढ़े चार बजते थे, क्योंकि देखो ये समर वेकेशन है, गर्मी का समय है, सही है, तो दोपहर धूप में तो हम लोग निकल नहीं सकते खेलने के लिए, क्योंकि हम लोग बीमार पड़ सकते, इतनी ज़्यादा धूप है। और उस टाइम पे तो चलो धूप फिर भी कम होती थी, आजकल के टाइम पे तो धूप बहुत ज़्यादा बढ़ गई ना। अभी का टेम्परेचर फोर्टी फोर्टी वन पहुंच गया है। अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो फोर्टी फोर्टी वन पहुँच टेम्परेचर पहुँच गया बोईसर के अंदर। तो इतने ज़्यादा धूप में आप लोग खेलोगे नहीं और खेलना भी मत। तो जब मैं छोटा था तो हम लोग साढ़े चार बजे, जब शाम के साढ़े चार बजते थे ना, तो हम लोग निकलते थे क्रिकेट खेलने के लिए, सही है। क्रिकेट हमारा फेवरेट, हमारे कुछ हमारे जो ये, जहाँ पे मैं रहता था वहाँ पे कुछ सात आठ लोग थे और हम लोग दो दो तीन तीन रुपए जमा करके एक बॉल खरीद के लाते थे। और हमारे पास एक ऐसा बंदा था हमारे ग्रुप में जिसके पास बैट था, सही है, तो वो बंदा बैट लेके आता था और जिसका बैट था उसकी सबसे पहली बैटिंग आती थी। अगर आप लोग गली क्रिकेट खेलो तो आप लोग मेरी बात थोड़ी बातों से रिलेट कर पा रहे होंगे। और जिसके पास बैट था ना, उस मैं उसका फ्रेंड था, तो मेरी दूसरी बैटिंग आ जाती थी, सही है। तो उस टाइम पे हम लोग अराउंड साढ़े चार बजे से क्रिकेट खेलना शुरू करते थे और जब तक रात नहीं होती तब तक हम लोग क्रिकेट खेलते थे, क्योंकि आपको पता है गर्मी के समय में थोड़ी जो रात है वो लेट होती है, तो ऑलमोस्ट साढ़े चार से सात बजे तक हम लोग क्रिकेट खेलते थे। तो ये जो पीरियड है, जो दो तीन घंटा है, वो आप आराम से यूटिलाइज कर सकते हो फिजिकल हेल्थ के लिए। बाकी के टाइम पे क्या, बाकी के टाइम पे बच्चों आपको शुरू करनी है अपनी प्रिपरेशन, सही है, क्योंकि आप लोग को टेंथ स्टैंडर्ड में पूरी की पूरी बुक पढ़नी है। जब आप एग्जाम देने जाओगे, अपने बोर्ड का एग्जाम देने जाओगे किसी दूसरे कॉलेज के सेंटर में, तो वहां पर बच्चों आपको अपनी पूरी की पूरी टेक्स्ट बुक प्रिपेयर करनी जानी पड़ेगी। नाइन्थ स्टैंडर्ड में कैसा होता था कि आप सेम पढ़ते थे, ठीक है, कुछ लेसन आप टेक्स्ट बुक का कुछ लेसन आप सेम वन में प्रिपेयर करते थे, कुछ लेसन आप सेम टू में प्रिपेयर करते थे, सही है। तो अब ऐसा नहीं हो रहा, अब आपको पूरे की पूरी प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, मतलब पूरे की पूरी बुक की प्रिपरेशन करनी पड़ेगी और इसकी चीजें, ये चीजें आप स्टार्ट कर सकते हो अभी इसी वक्त से, सही है। कैसे कैसे प्रिपरेशन करना है, प्रिपरेशन के स्टेप्स क्या हैं, अगर आपको नहीं पता तो इसके ऊपर बच्चों मैंने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो अपलोड की हुई है हमारे ऐप, हमारे इसी चैनल के ऊपर, ठीक है। वीडियो सेक्शन में जाओ, अगर आपने नहीं देखी है तो मैंने वहां पे वीडियो अपलोड की है। वीडियो का टाइटल है शायद how to start class tenth preparation, ये वीडियो का टाइटल होगा। उस वीडियो में आप ये जान पाओगे कि आपको अपनी प्रिपरेशन करनी कैसे है, सही है। तो आप बच्चों दिन में तीन से चार घंटा अपने टेंथ स्टैंडर्ड को दो, मेरे हिसाब से, जो मैं भी देता था, ठीक है। और अपने टेंथ स्टैंडर्ड को तीन से चार घंटा देने के बाद इस वेकेशन के ही पीरियड में, जहां पे आपको इतना ज्यादा टाइम मिल रहा है ना, इस पीरियड में ही बच्चों आप ये कोशिश करो कि आप अपना thirty to forty percent syllabus cover कर लो, thirty to forty percent syllabus complete कर लो, ठीक है। अब इससे फायदा क्या होगा पता है? सबसे पहले आप बाकी जो जितने भी आपके स्टूडेंट्स हैं, जो भी आपके क्लासमेट्स हैं, आप उनसे दो कदम आगे ही रहोगे, सही है। आपकी कुछ प्रिपरेशन हो चुकी होगी और आप अगले प्रिपरेशन पे रहोगे। साथ ही साथ जब मैं मैं जब प्रिपरेशन करके जाता था ना, वेकेशन मैंने प्रिपरेशन कर लिया बहुत सारी, फिर जब मैं स्कूल जाता था ना तो टीचर कुछ पूछती थी तो फटाक से मैं आंसर दे देता था, तो ये फटाक से मैं बता देता था कि टीचर ये ये ऐसे ऐसे होता है, ये ये ऐसा प्रोसेस है, इसको इसका मतलब ये है। तो इससे ना टीचर भी इंप्रेस होती थी कि यार ये बंदा तो पढ़ता है, ये बंदा तो अच्छे से सब कुछ करता है, समझ रहे हो। तो इससे क्लास में थोड़ी सी रेपुटेशन भी आपकी बनेगी, क्लास में ऐसा इमेज भी बनेगा कि आप पढ़ाई करते हो सही में, क्योंकि आप पढ़ाई कर रहे हो ना, तो अच्छी इमेज भी बनेगी, सही है। आपके दोस्त वोस्त भी अच्छे आपको बोलेंगे भाई मुझे ये पढ़ा दे थोड़ा, पर उनको पढ़ाना मत, उनको बोलना जाओ खुद से पढ़ो, खुद से प्रिपरेशन करो, मेरी ये वीडियो उनको सजेस्ट करना, ठीक है, सही बात है। तो आपको बच्चों कब पढ़ना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको पढ़ना है बच्चों सुबह दस बजे से लेके शाम को चार बजे तक, ठीक है। उस पीरियड में आप तीन से चार घंटा कभी भी पढ़ लो। ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि दस बजे बुक उठाओ और चार बजे तक बुक लेके ही बैठो, ऐसा नहीं करना है।
दस बजे से लेके चार बजे के बीच में आप कभी भी तीन से चार घंटा प्रिपरेशन करो। प्रिपरेशन कैसे करनी है उस वीडियो में आपको देखना है, वहां पे मैंने आपको बताया हुआ है, ठीक है। कोई भी जैसे मान लो आपने बारह बजे शुरू किया प्रिपरेशन, तो बारह बजे से आप तीन बजे तक प्रिपेयर कर लो, या फिर मान लो आपने एक बजे शुरू किया तो आप एक बजे से चार बजे तक प्रिपरेशन कर लो। मान लो आपने दस बजे शुरू किया तो दस बजे से आप आराम से एक दो बजे तक प्रिपरेशन कर सकते हो। अब मैं दोपहर का टाइम ही क्यों बोल रहा हूँ बच्चों, क्योंकि दोपहर का टाइम पे होती है बहुत ज़्यादा गर्मी, बहुत ज़्यादा होती है धूप, और उस धूप में आप, उस धूप में आप बाहर जा नहीं सकते, सही है। उस धूप में बस आपको मन करेगा कि भैया किसी कोने में ऐसा पड़ा रहूँ, सही है। तो पड़े रहने से अच्छा है कि भैया आप थोड़ी कुछ इंटरेस्टिंग पढ़ाई कर लो, अपनी पढ़ाई कंप्लीट कर लो, ठीक है। तो तीन से चार घंटा पढ़ लेना है। सुबह आप आराम से साढ़े सात आठ बजे तक सो के उठो, कोई दिक्कत नहीं है, खाना पीना खाओ, और दस बजे से लेके आप साढ़े चार बजे के बीच में आप कभी भी अपना प्रिपरेशन करो। फिर रात की बात, रात को क्या करोगे? रात को तो जल्दी सोओगे नहीं, क्योंकि सुबह आठ बजे अगर सो के उठ रहे हो तो रात को तो जल्दी सोओगे नहीं ना। तो उस टाइम पे ना बच्चों आप बहुत सारी बुक्स पढ़ सकते हो, बहुत सारी ऐसी बुक्स पढ़ सकते हो। जैसे मान लो मेरे समय में मैं एक बुक पढ़ता था, हमारी सेपियन करके एक बुक थी, ठीक है। मेरे को उस टाइम पे साइंस में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग था, इंटरेस्ट था कि भैया ये धरती ये कैसे बनी होगी, ये इंसान है ये कैसे बने होंगे, सही है। तो मुझे थोड़ा सा उस टाइम पे ना उस चीज़ में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था, और आज भी इंटरेस्ट है, वो बुक्स मेरे पास आज भी पड़ी हुई हैं, सही है। तो मैं सेपियन नाम की एक बुक पढ़ता था, अगर आप चाहिए तो आप खरीद सकते हो बुक, सौ डेढ़ सौ रुपये की आती है, तो वो बुक पढ़ सकते हो, ठीक है। उसमें ये बताया हुआ है कि इंसान, जो हम होमोसेपियंस है, हम इंसान हैं, हमारा जन्म कैसे हुआ, हम कैसे बने, समझ रहे हो। तो वो बुक्स भी पढ़ सकते हो। और भी सिर्फ एक बुक नहीं, ऐसे कई सारे इंटरेस्टिंग बुक्स है। जैसे स्टीफन हॉकिंग की एक बुक है टाइम से रिलेटेड, जहां पे उन्होंने हर चीज समझा दी है फिजिक्स में कि आखिरकार फिजिक्स शुरू कैसे हुआ था, किसने सबसे पहले हमारे जो एस्ट्रोफिजिक्स है, मतलब जो हमारा अर्थ है, सन है, उसको इमेजिन करना शुरू किया, फिर वहां से गैलीलियो से, मतलब पूरी की पूरी उन्होंने जर्नी बता दी है कि जब फिजिक्स स्टार्ट हुआ था और आज फिजिक्स किस लेवल पर है, समझ रहे हो। ऐसी बुक्स आप पढ़ सकते हो अच्छे अच्छे लोगों की, स्टीफन हॉकिंग हो गए, न्यूटन्स हो गए, ठीक है, इनकी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग बुक है, समझ रहे हो। तो ये चीज़ें भी आप पढ़ सकते हो। साथ में आपकी कुछ हॉबीज़ है तो वो भी आप कर सकते हो, जैसे ड्राइंग है, पेंटिंग है, तो वो रात के समय में आप कर सकते हो खाना वाना खाने के बाद, समझ रहे हो, ठीक है। फिर आप साइकिलिंग करने जा सकते हो, रात को खाना खाने के बाद आप साइकिलिंग करो, थोड़ा साइकिल वाइकल चलाओ, यहाँ वहाँ घूमो, सही है। तो ये भी आप प्रिपरेशन कर सकते हो बच्चों। अगर आप इस तरीके से अपना दिन पूरा का पूरा यूटिलाइज करोगे, अगर इस तरीके से अपना दिनचर्या रखोगे, तो आपका प्रिपरेशन भी होगा, आपकी जो फिजिकल हेल्थ है वो भी अच्छी रहेगी, और फिजिकल हेल्थ अच्छी रहेगी तो आपकी मेंटल हेल्थ भी अच्छी रहेगी, समझ रहे हो। और आपके घर पे भी लगेगा चलो बच्चा पढ़ रहा है तो आपको ज़्यादा डिस्टर्ब भी नहीं किया जाएगा, समझ रहे हो, ठीक है। तो इन चीज़ों को बच्चों आप थोड़ा सा यूज़ कर सकते हो, थोड़ा सा इस्तेमाल कर सकते हो। तो यही मेरी स्ट्रैटेजी रहेगी, यही मेरी स्ट्रैटेजी जो मैंने यूज़ की और वही चीज़ें मैं आप तक पास ऑन कर रहा हूँ, सही है। बाकी पढ़ना कैसे है वो मैंने लास्ट वाले वीडियो में बताया हुआ है, ठीक है। एक्सप्लेनेशन किससे लेना, जब मैं पढ़ता था ना मेरे टाइम पे, आप लोग पूछ, आप लोग सोच रहे होंगे कि सर हम तो चलो यूट्यूब से पढ़ लेंगे, आपने वीडियो में बताया, पर आप कैसे पढ़ते थे? आप सुबह दस बजे से लेके चार बजे के बीच में आप कैसे पढ़ते थे बच्चों? हमारे टाइम पे तो इतना ज़्यादा यूट्यूब फेमस था नहीं, हमारे पास फ़ोन वोन तो था नहीं। मुझे फ़ोन अभी दो दो या तीन साल पहले जाके मिला है, खुद का फ़ोन, पर्सनल फ़ोन।
तो हमारे पास तो फ़ोन वोन था नहीं उस टाइम पे, तो हम पढ़ते थे बच्चों। मेरी एक बड़ी बहन थी जो मेरे से सात साल बड़ी थी, और जब मैं टेंथ स्टैंडर्ड में था ना तो वो ऑलमोस्ट अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रही थी। तो उन्होंने मुझे, वो मुझे पढ़ाती थी, वो मुझे पढ़ाती थी, जितना भी हो सके उनसे पॉसिबल हो सकता था वो पढ़ाती थी, साइंस मुझे सिखाती थी। तो यहाँ तक पहुँचने में उनका भी काफ़ी ज़्यादा हाथ है, सही बात है, ठीक है। तो ये तब मैं बोलूँगा जब मुझे कोई अवार्ड मिलेगा, तब मैं उनको थैंक यू थैंक यू बोलूँगा वहाँ पे, सही है, ठीक है। तो बच्चों इस वीडियो को इतना ही रखते हैं, ये छोटा सा वीडियो आई होप आपको पसंद आया होगा, समझ में आया होगा कि अपने वेकेशन को कैसे यूटिलाइज करना है, सही है, ठीक है। बाकी और चीज़ों के लिए तो मैं आपके लिए हूँ ही, मैं आप लोगों को साइंस तो पढ़ाते ही रहूँगा, वीडियोस अवेलेबल है सारी की सारी प्लेलिस्ट में आप चेक कर सकते हो, ठीक है। इस वीडियो को भी अपने दोस्त तक शेयर कर सकते हो, अगर आपको थोड़ा पुण्य कमाना है, पाप अपने धुलने हैं, पुण्य कमाने हैं, तो अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर करना, अपने ग्रुप्स में शेयर करना, स्टेटस लगाओ, हर जगह लगाओ, सही है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये मैसेज पहुंच पाए। वीडियो को लाइक कर देंगे, चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर देना, हमारी फैमिली का पार्ट बन जाओ, ठीक है। और जो बेल नोटिफिकेशन है उसे भी ऑल पे सेट कर दो, ताकि हम कुछ भी नई इंटरेस्टिंग वीडियो अपलोड करें जो आपसे रिलेटेड हो तो उसकी नोटिफिकेशन आप लोग को मिल सके, सही है। तो इसी चीज़ के साथ बच्चों मैं एंड करता हूँ इस वीडियो को। तब तक के लिए अपना ख्याल रखो एंड कीप स्टडिंग।